हेलो एब्रीवन वेल्कम बैक टु दी एक्जाम ओरिजिनल सी यूटूब चैनल मैं हूँ अधितीक उसवहाँ और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ भारत की ऐसी कौन-कौन सी नदिया है जो की बंगाल की खाड़ी में अपना जल गराती हैं उनको याद करने के एक interesting trick तो इस टिक के जरीए आप लोग जो हैं वो इंडिया की ऐसी नदियों के नाम याद कर पाएंगे जो की बंगाल की खाड़ी यानिकी बे ओफ बंगाल में अ अपना जल गराती हैं तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताओंगी कि बंगाल की खाड़ी में जल गराने वाली नदिया कौन कौन सी है उनको याद करने की एक इंटरस्टिंग ट्रिक तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले अगर हम लो के नाम याद रख सकते हैं जो की बंगाल की खाड़ी में अपना जल गराती हैं तो इसमें ब्रह्मा से आप लोग जो हैं वो ब्रह्म पुत्र नदी को याद रख सकते हैं तो ब्रह्म पुत्र नदी जो है वो हमें चाइना से फ्लो होती हुई हमारी कंड़ी में उसके बाद फिर बांगला देश में तो इस तरीके से जो ब्रह्मपुत्र नदी है वो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं उसके बाद की से आप लोग दो नदियों के नाम याद रख सकते हैं कृष्णा और कावेरी तो कृष्णा और कावेरी जो नदिया है वो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं यह दोनों नदियां भी हमें बंगाल की खाड़ी में अपना जल गिराती हुई दिखाई देती हैं तो इनके नाम भी आप लोग याद रख सकते हैं उसके बाद गोध से आप लोग गोदावरी नदी का नाम याद रख सकते हैं तो यहाँ पर आप लोग जो हैं वो यह गोदावी नदी भी देख सकते हैं यह कृष्णा है यह कावेरी है और यह ब्रह्मपुत्र मैंने आप लोग को बता ही दी है तो इस जरीए आप लोग जो है इन चार नदियों के नाम याद रख सकते हैं ब्रह्मपुत्र केष्णा, कावेरी, गोदावरी अब आगी हम लोग बात करें अगर मेसे तो मेसे आप लोग महा नदी का नाम याद रख सकते हैं महा नदी जो है, वो भी हमें बंगाल की खाड़ी में अपना जल गराती हुई दिखाई देती है तो ये आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, ये महा नदी दिखाई दे रही हैं इसके बाद फिक गंगा से तो आप लोग गंगा नदी का नाम याद रखी सकते हैं तो गंगा नदी जो है, वो भी भ्रह्मपुत्र के साथ जब मिलती है, तब ये दोनों भ्रह्मपुत्र नदिया और जो गंगा नदी है, वो दोनों मिलकर मेखना बनती है और फिर वहाँ से जाकर वो जो है, बंगाल की खाड़ी में अपना जल गराती है तो आप लोग जो है इन नदियों के नाम याद रख सकते हैं तो मैंने कौन कौन सी नदिया बताई जो बंगाल की खाड़ी में अपना जल गराती है तो आप लोग याद रख सकते हैं ब्रह्मपुत्रा, इसके अलावा किर्ष्णा, कावेरी, गोधाबरी, महानदी और गंगा तो यह जो नदिया है इनके नाम आप लोग इस ट्रिक के जरिए याद रख सकते हैं अब आप लोगों के राज जिसे कौन सी नदी फ्लो होती है वो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा तो आज का हमारी जो इंट्रेस्टिंग ट्रिक थी वो बस यहीं तक रखते हैं अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो प्लीस जादा से जादा लोगों को शेर कीजेगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा जिससे की इसी तरीके की और भी इंट्रेस्टिंग ट्रिक्स आप लोगों को मिलती रहें इसके लावा आप लोग हमारे और भी कोर्से जाइन कर सकते हैं जैसे हमारी यहां आप लोगों को MPPSC, Pre-O-Mains का पूरा कोर्स देखने को मिल जाता है Pre-O-Mains का क्रेस कोर्स, Mains का क्रेस कोर्स, Pre-O-Mains के टेस्स सीरीज इसके लावा MPPSC का Full Study Materials, सब कुछ आप लोगों को हमारी यहां देखने को मिल जाता है तो अगर आप लोग भी MPPSC के Pre-Person करना चाते हैं तो हमसे कहीं भी Contact कर सकते हैं और हमारे साथ जोड़कर अपनी तयारी अच्छे तरीके से कर सकते हैं तो वीडियो को मैं बस यहीं तक रखती हूँ मिलूगी अब मैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद